Hello everyone, welcome back to Aman Ki Baat. हम हाजिर एक और वीडियो में। अब आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं one of the most anticipated films of Indian cinema, that is SSMB29 के बारे में, यानी कि सुपरस्टार महेश बाबू और एस एस राजामौली की अपकमिंग फिल्म के बारे में। अभी एक फिल्म ऐसा है जिसके बारे में हर बार एस एस राजामौली सर जहां भी जा रहे हैं उनसे सवाल ज़रूर पूछा जा रहा है। इंडिया में थे उस टाइम भी पूछा जा रहा था, फॉरेन में भी पूछा जा रहा है उनके अगले प्रोजेक्ट के बारे में। एंड ऑफकोर्स हर कोई दुनिया में जानना चाहता है कि अब S S Rajamouli triple R के बाद किस तरह का धमाका करने वाले हैं। तो कुछ ना कुछ उनके स्टेटमेंट्स आते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग होते हैं। उसी में अभी रिसेंटली उन्होंने बताया है कि अगला फिल्म जो है उनका महेश बाबू के साथ, वो ऐसा नहीं है कि मतलब ट्रिपल आर के सक्सेस के बाद वो ऐसा सोच रहे हैं, बल्कि उन्होंने बताया कि वो ऐसा मतलब पिछले दस साल से वो प्लान कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा डिले हुआ है ये प्रोजेक्ट। और मतलब बहुत टाइम से उनका सपना था, बहुत टाइम से उनका सोच था इस तरह की एक फिल्म, ग्लोबल एडवेंचर फिल्म बनाने का, on the lines of Indiana Jones और इस तरह का फिल्म बनाने का। और उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने सी ए ए के साथ टाई अप किया है। सी ए ए मतलब क्रिएटिव आर्टिस्ट एजेंसी, जो कि एक टैलेंट एजेंसी है अमेरिका की, उसके साथ उन्होंने टाई अप किया है। और उन्होंने बताया कि वो बहुत मतलब अच्छे अच्छे आर्टिस्ट हैं, बहुत अच्छे अच्छे जो लोग हैं अपने अपने रिस्पेक्टिव फील्ड्स के, उनसे हम लोग को मिला रहे हैं। और कुछ बहुत ही अनोखा होने वाला है इस बार Indian cinema, that is for sure, क्योंकि एस एस राजामौली साहब हमेशा से पाथ ब्रेकिंग सिनेमा के लिए जाने जाते हैं। कुछ अलग बाउंड्रीज को ब्रेक करके, बैरियर्स को ब्रेक करके, कुछ नया, कुछ अलग हटके, कुछ ऐसा माइंड बॉगलिंग हम लोग के सामने रखते हैं, कुछ ऐसा टेक्नोलॉजी में और ये सब में कि बस आदमी देखते का देखते रह जाता है। बाहुबली कौन ही भूल सकता है कि दो हज़ार पंद्रह में जाके उस तरह का सिनेमा हम लोग के सामने इंट्रोड्यूस किया और उसके बाद से जो बार इतना हाई सेट हो गया है कि अब हर कोई उसको रीच करना है, उसको तोड़ने का ही सोचता है। तो अब SSMB29 से भी कुछ ऐसा होने वाला है कि सिनेमा उसके बाद बदल जाएगा, क्योंकि बहुत सारी एजेंसी से हम लोग बात भी की उसके बारे में, और बहुत सारे अलग अलग टेक्नोलॉजिकल फील्ड्स में, बहुत सारे वी एफ एक्स स्टूडियोज़ में बहुत जगह उनके बात चल रही है, बहुत जगह वो जा जा के सब कुछ देख रहे हैं। और इस बार कुछ हमको लग रहा है कि कुछ एकदम out of the world, out of the box, एकदम मतलब इससे पूरा दुनिया हिल जाएगा, कुछ उस तरह का प्लानिंग में है एस एस राजामौली साहब। अब जाहिर सी बात है कि इसमें भी समय लगेगा। तो उन्होंने बताया कि अभी हम लोग राइटिंग स्टेज में ही हैं SSMB29 के, और अभी भी कुछ टाइम है जब तक हम लोग फ्लोर्स पे जाएँ। और एक ऐसा कहानी है जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, और उन्होंने कहा कि ये बहुत तरीके से बनाई जा सकती है ये फिल्म, बहुत अलग अलग वेज में फिल्म बन सकती है ये वाली। तो अभी भी हमने डिसाइड नहीं किया है कि हम किस तरह से बनाएंगे ये फिल्म को और कैसे बनाएंगे। तो अभी बोला है उन्होंने कि समय है, लेकिन एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है। अब देखते हैं, अब इसका अनाउंसमेंट जो है इस फिल्म का मई के आसपास में हो जाएगा, एंड then शायद प्री प्रोडक्शन वगैरह शुरू हो जाए। अब देखते हैं फ्लोर्स पे तो इस साल के एंड तक जा पाती है कि नहीं, वो भी देखने वाला बात है, क्योंकि राजामौली साहब की फिल्मों में देरी होती है लेकिन देर आता है लेकिन दुरुस्त आते हैं। सो एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है। फिलहाल जो भी उनके स्टेटमेंट्स या जो भी इन्फॉर्मेशन आ रहा है SSMB29 के बारे में हम आपको देते रहेंगे। सो उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि कोई भी वीडियो, कोई भी अपडेट आए तो आपसे मिस ना हो जाए। कुछ और बात करनी है, इंस्टाग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ भी मैसेज कर सकते हो। और कितने एक्साइटेड हो SSMB29 के लिए कमेंट में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you for watching.